हेलो, कैसे हो आप? हम लोग मीन पढ़ चुके हैं। मीन के अंदर जो तीन टाइप के तरीके होते हैं मीन के अंदर ग्रुप्स डिस्ट्रीब्यूशन को कैलकुलेट करने के, वो हमने सारे पढ़ लिए हैं। अनग्रुप डेटा भी हमने पढ़ लिया है। ग्रुप डेटा के अंदर जैसे डायरेक्ट मेथड होता है, आपका स्टेप डिविएशन मेथड और आपका शॉर्टकट मेथड, तीनों मेथड हमने जो पिछली क्लासेस है उसके अंदर हमने ख़त्म किया है। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिलेगा, अगर आपको मीन कैलकुलेशन सीखना है तो आप वहाँ से देख के उसको सीख सकते हो। अब हम लोग इस क्लास में स्टार्ट करेंगे मीडियन, जिसको हिंदी में बोलते हैं माध्यिका। ठीक है, अब मीडियन होता क्या है सबसे पहले हम वो जान लेते हैं, उसके बाद उसको कैलकुलेट करने का हम देखते हैं कि कैसे उसको कैलकुलेट करते हैं on group data and on ungroup data, दोनों पे। ठीक है, देखिए मीडियन के लिए सबसे पहले आपको ध्यान रखना है जो आपका डिस्ट्रीब्यूशन है वो सॉर्टेड फॉर्म में होना चाहिए, चाहे वो आप असेंडिंग ऑर्डर रखो चाहे डिसेंडिंग रखो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन वो आपका अरेंज रहना चाहिए। ठीक है, तो आपका मीडियन के लिए जो डेटा है वो असेंडिंग ऑर्डर या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर, दोनों में से किसी भी एक ऑर्डर में होगा तभी मीडियन कैलकुलेट हो पाएगा, अदरवाइज मीडियन का कैलकुलेशन नहीं होगा। तो ये चीज़ सबसे पहले ध्यान रखनी है। अक्सर आप बच्चे लोगों से एक गलती होती है, किसमें अरेंज करेंगे एंड टाइम पर आके ये भूल जाते हैं। ठीक है, जैसे मीन, मोड, मीडियन, और उनका ये कंफ्यूजन होता है कि सर हम किस में अरेंज करते हैं, मीन में करते हैं, मोड में, मीडियन में। ठीक है, तो छोटी सी चीज़ है लेकिन हो जाती है कभी कभी। तो ध्यान रखना है कि मीडियन के लिए डेटा अरेंज होना चाहिए, मोड और मीन के लिए डेटा का अरेंज होना कोई मतलब नहीं है। ठीक है, पहली चीज। तो असेंडिंग या डिसेंडिंग किसी भी ऑर्डर में आप अरेंज करोगे आपका आंसर आ जाएगा। ठीक, लास्ट जो हमारी क्लास थी जिसमें हमने median start sorry mean start किया था, इवन हमने statistics जहाँ पे स्टार्ट किया था वहां पे मैंने आपको बता दिया था कि हम लोग अनग्रुप डेटा मतलब जो रॉ डेटा होता है उसमें हम मीन को कैसे कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, इस क्लास के अंदर हम स्पेशली देखेंगे कि मीन को मीडियन को सॉरी ग्रुप डेटा पे कैसे कैलकुलेट करते हैं। जब हमारा डेटा टेबल्स के फॉर्म में होगा तब मीडियन कैसे कैलकुलेट होगा, वो आपको स्पेशली इस क्लास के अंदर मैं बताने वाला हूं। ठीक है, देखो तो असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर जब हम रॉ डेटा पे देखते हैं तब तो आसान होता है। जैसे मैंने आपको लिख दिया टू हो गया, फोर है, वन है, एट हो गया, आपका फाइव है, ऐसे आपका कुछ डेटा हो गया। अगर ये रॉ डेटा है, नॉन टेबुलर फॉर्म में डेटा है, तब तो इसको अरेंज करना इजी है, one then two four five and eight, या फिर eight five four two one descending order. लेकिन अगर ये डेटा आपका ग्रुप डेटा है, अगर ये डेटा टेबल फॉर्म में है, तब इसको कैसे अरेंज करेंगे एक बार उसको भी देख लेते हैं, क्योंकि वहां पर एक नया टर्म आपका जनरेट होता है, आ, हमारे आ, इसमें आ जाता है हमारी स्टडी के अंदर क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। ठीक है, तो सपोज करो ग्रुप डेटा पे आपका कोई डेटा है, ऐसे जब हो गया आपका जीरो टू टेन हो गया, ठीक है। मैं यहाँ पे यहाँ पे एक रॉ डेटा, यहाँ पे हम एक डिस्ट्रीब्यूशन बना लेते हैं, जीरो टू टेन हो गया, then हमारा टेन टू ट्वेंटी है, then हमारा ट्वेंटी से थर्टी हो गया और थर्टी से फोर्टी। ये एक छोटा सा मैंने डिस्ट्रीब्यूशन बनाया और इसके बाद इसकी फ्रीक्वेंसीज को भी हम लिख लेते हैं। यहाँ पर हो गया फाइव, ये हो गया एट, ये हो गया थ्री और ये हो गया टू, ठीक है। ये आपका एक छोटा सा डिस्ट्रीब्यूशन है कि जीरो से टेन जो आपका क्लास इंटरवल है उसकी फ्रीक्वेंसी फाइव है, टेन से ट्वेंटी का फ्रीक्वेंसी एट हो गया, ट्वेंटी से थर्टी का थ्री एंड उसके बाद थर्टी से फोर्टी का टू। अब इस डेटा को अरेंज कैसे करेंगे, सबसे पहले तो वो है, इसको अरेंज करने के लिए आपको क्या करना है, हमें क्लास इंटरवल्स, जब हम इसका टेबल फॉर्म क्रिएट करेंगे तो क्लास इंटरवल्स हो जाएंगे आपके, then हमारी फ्रीक्वेंसी हो जाएगी, ठीक है। जीरो टू टेन आपका क्लास इंटरवल, then हमारा टेन से ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी से थर्टी और थर्टी से फोर्टी। आपकी फ्रीक्वेंसीज हो गई फाइव, एट, थ्री एंड टू। अब यहाँ पर एक टर्म बनता है जिसको हम बोलते हैं cumulative frequency. Cumulative frequency cumulative frequency basically आपकी जो फ्रीक्वेंसीज हैं उनको अरेंज फॉर्म कर देता है, उसको सॉर्टेड फॉर्म में अरेंज कर देता है, ठीक। असेंडिंग या डिसेंडिंग वो डिपेंड करता है कैसा आपसे क्वेश्चन बोला गया है, वहां पर हम एक नई चीज अभी सीखने वाले हैं। तो ये आपको क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे कैलकुलेट करनी होती है, सबसे पहले आपको फाइव लिख लेना है, then second आपका हो जाएगा फाइव प्लस एट, ये हमारा हो जाएगा थर्टीन, then हमारा हो जाएगा थर्टीन प्लस टू, ये आ गया फिफ्टीन, और सबसे लास्ट में आपका आ जाएगा फिफ्टीन प्लस टू और ये आपका हो गया सेवनटीन। तो ये जो फाइव है, थर्टीन है, फिफ्टीन है, सेवनटीन है, ये अरेंज फॉर्म में आपकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है, मतलब फ्रीक्वेंसी को हमने अरेंज कर लिया। तो मीडियन के अंदर डेटा अगर सॉर्टेड फॉर्म में होना चाहिए तो रॉ डेटा सॉर्टेड फॉर्म में करना तो ठीक है, वो एक स्ट्रेट सी बात है, इजी है। अगर हमारा डेटा टेबुलर फॉर्म में होगा तो उसको अरेंज करने के लिए हमको क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज को कैलकुलेट करना है। ये एक नया टर्म आपके लिए है, ठीक है। तो अब आपका ये डेटा अरेंज हो गया। सबसे लास्ट में जो नंबर आता है वो बेसिकली सिग्मा एफ की वैल्यू है, लेकिन मीडियन के अंदर उसको हम एन के नाम से लिखते हैं। चीज तो वही है, सिग्मा एफ है, लेकिन मीडियन के अंदर जो हम लोग अभी फॉर्मूला एक पढ़ने वाले हैं उसमें जो सिग्मा एफ है वो हमारा एन से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो आपको यहाँ पर सिग्मा एफ के प्लेस पर एन लिखना है। ये आप एक नई चीज भी जान लो छोटी सी, ठीक है। चलिए, तो बेसिकली हमारा था कि मीडियन अरेंज डेटा पे काम करता है, तो टेबुलर फॉर्म में डेटा को अरेंज कैसे करेंगे ये आपके सामने हो गया, ठीक।
चलिए अब स्टार्ट करते हैं। अब एक चीज और, जब हम मीडियन में आते हैं तो मीडियन में दो तरह का आपको डेटा मिलेगा, ठीक है। मीडियन में हमारा जो डेटा होता है, जो टेबल फॉर्म डेटा होता है, वो हमारा दो तरह का मिलेगा डेटा आपको। एक आपका होगा मोर देन, ठीक है, नंबर वन हमें मिलेगा डेटा मोर देन, एंड फिर आपको एक डेटा मिलेगा लेस देन। तो यहाँ पे दो तरह के डिस्ट्रीब्यूशंस आपको मिलेंगे, more than distribution and less than distribution, ठीक। दोनों डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होते हैं वो आप देखो। जैसे यहां पे आपका ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है, ये आपका डिस्ट्रीब्यूशन है। जैसे यहाँ पे आपको दो टेबल्स दिख रही हैं, जो लेफ्ट हैंड साइड में आपको टेबल दिख रही है वो आपका मोर देन डिस्ट्रीब्यूशन है, और जो राइट हैंड साइड की टेबल है ये हमारा लेस देन डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक। जैसे लिखा हुआ है कि more than zero, more than ten, more than twenty, more than thirty, more than forty, यहाँ पे हमारा सब कुछ लेस देन के फॉर्म में लिखा हुआ है। So this is more than distribution and this is less than distribution. अब इस डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर हम क्या करते हैं, इस डिस्ट्रीब्यूशन का कैसे इसको मीडियन कैलकुलेट करने में यूज करेंगे, वो सारी चीजें भी आपको जाननी है। लेकिन उससे पहले मीडियन का एक सिंपल सा क्वेश्चन, मीडियन का एक सिंपल सा क्वेश्चन कैसे करते हैं वो आप देखो, ठीक है। ये आपके सामने एक टेबल फॉर्म में डेटा है, ध्यान रखना मीडियन में डेटा टेबल फॉर्म में होगा, उसको भी कैलकुलेट करने के तरीके अलग अलग हैं, तो आपको ध्यान से देखना है। ऐसा कोई स्ट्रेट सा नहीं कि आपको एक फॉर्मूला बता दिया या एक तरीका बता दिया और आपने सोच लिया कि अच्छा आपका टेबल फॉर्म में डेटा होगा तो ऐसे कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे भी डिफरेंट डिफरेंट है, जैसा डेटा होगा टेबल फॉर्म में उसको अलग अलग तरह से कैलकुलेट करेंगे। यहाँ पे हमारा जो डेटा है वो आपका टेबल फॉर्म में तो है, लेकिन उसमें फ्रीक्वेंसीज नहीं है, ध्यान रखना, सॉरी क्लास इंटरवल्स नहीं है। यहाँ पे क्लास इंटरवल नहीं, सिर्फ आपको क्लास मार्क गिवन है। अगर क्लास इंटरवल नहीं है, सिर्फ क्लास मार्क गिवन है, तब हम कैसे कैलकुलेट करेंगे देखिए। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, पहले तो इसको टेबल फॉर्म में ये आपका x हो जाएगा, ये हमारा f हो गया, ठीक है। तो ये आ गया six, five, eight, ten, seven, twelve and सबसे लास्ट फिफ्टीन। Then हमारा f हो गया four, two, six, five, eight, three, nine, five, eight, three, nine. अब यहाँ पे हमें क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का पहले कॉलम क्रिएट करना है, ठीक है, ध्यान रखना है। मीडियन मतलब अरेंज डेटा पे ही कैलकुलेट होगा, तो यहाँ पे हमें पहले फ्रीक्वेंसीज को अरेंज करना है, मतलब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन तैयार करना है। कैसे हो जाएगा, four, four and two six, six and six twelve, twelve five seventeen, seventeen eight twenty five, twenty five and three हो गया हमारा, twenty five and three twenty eight, and twenty eight और नाइन आपका आ गया थर्टी सेवन।
ठीक है, चार दो छः छः बारह पाँच सत्रह आठ पच्चीस तीन अट्ठाईस और दो तीस, ठीक है, ये आपका आ गया। ठीक है, तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन आपने पहले क्रिएट कर लिया। जो सबसे लास्ट में नंबर आएगा उसको हम सिग्मा एफ लेकिन एन करके लिखेंगे। So n is equals to thirty seven. अब क्या करना है, हमारे पास इवन और ऑड, मीडियन आपका इवन के लिए अलग फॉर्मूला है, ऑड के लिए अलग फॉर्मूला है। ठीक है, तो यहाँ पे क्योंकि एन की वैल्यू ऑड है तो यहाँ पर हम ऑड वाला फॉर्मूला लगाएंगे और यहाँ पे मीडियन का फॉर्मूला हो जाएगा n plus one divided by twoth observation. ठीक है, n plus one divided by twoth term. क्या मतलब हुआ इसका, thirty seven, thirty seven plus one divided by twoth observation, that means thirty seven plus one thirty eight, thirty eight upon two nineteen. मतलब नाइनटीन्थ जो आपका ऑब्जर्वेशन होगा वो हमारा मीडियन है। लेकिन अब इसमें नाइनटीन्थ ऑब्जर्वेशन का मतलब क्या हुआ, ठीक है, तो नाइनटीन्थ ऑब्जर्वेशन का मतलब है जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी के अंदर आपको देखना है कि नाइनटीन या फिर नाइनटीन से जस्ट ज्यादा सबसे पहले आपको कहां पे हिट होता है। ठीक है, नाइनटीन या नाइनटीन से जस्ट ग्रेटर। तो यहां से जब हम चलेंगे तो आपको क्या मिलेगा, देखिए फोर हो गया, फोर फोर आपका आ गया, फोर टू सिक्स आ गया, सिक्स सिक्स ट्वेल्व आ गया। ठीक है, नाइनटीन, एक minute, nineteen nineteen answer eight आ रहा है, कुछ गड़बड़ लग रहा है। Six six five eight ten seven twelve fifteen, six five eight ten seven twelve fifteen, four two six five eight three nine. ठीक है, ये सही है हमारा। फ्रीक्वेंसी हो गई four four two six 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 twelve, ठीक है, four four two six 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 twelve, twelve five seventeen, seventeen eight twenty five, सही है। ये सबसे लास्ट में आपका थर्टी सेवन आ गया, सही है। Thirty seven plus one upon two, thirty seven plus one upon two आपका हो जाएगा thirty eight upon two, that is nineteenth. But nineteenth term जो आपका है वो सेवन को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, नाइनटीन्थ टर्म हमारा सेवन को रिप्रेजेंट कर रहा है, बट आंसर आ रहा है एट। कोई बात नहीं, इसको मैं देख लूंगा। लेकिन ये तरीका क्या है, जो यहाँ पे नंबर आता है नाइनटीन्थ, नाइनटीन्थ नंबर आपको क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी वाले कॉलम में देखना है, और जहां पर भी नाइनटीन या नाइनटीन से जस्ट ग्रेटर आपको नंबर मिलेगा उसके सामने जो हमारा एक्स की वैल्यू है या फिर क्लास मार्क की वैल्यू है वो आपका आंसर है। जैसे यहां से जब हम चले फोर अभी तक नाइनटीन नहीं आया, सिक्स अभी तक नाइनटीन नहीं आया, फिर ट्वेल्व अभी तक भी नाइनटीन नहीं आया है, फिर आप सेवनटीन पे पहुंचे अभी भी नाइनटीन नहीं आया। जब हम ट्वेंटी फाइव पे पहुंचेंगे that means अब नाइनटीन हिट हो चुका है, मतलब वो नंबर जो नाइनटीन इक्वल या फिर नाइनटीन से जस्ट ग्रेटर होगा। सो ट्वेंटी फाइव हमारा जो है वो नाइनटीन से जस्ट ग्रेटर है।
इसी के सामने जो हमारे x की वैल्यू है वो आपका हो जाएगा मीडियन, मतलब हमारे इस डेटा का जो मीडियन आना चाहिए वो हो जाएगा सेवन। तो अब ये मुझे देखना है कि ये एट हमारा सही है गलत है, ठीक है, ऑब्वियस गलत है क्योंकि हमारे सामने जो डेटा है और जो तरीका मैंने आपको बताया, ठीक है, हमें पहले सिग्मा एफ निकालना है, मतलब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालनी है। वहां पे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में सबसे लास्ट में जो नंबर है वो ले लेना है। अगर वो नंबर इवन है तो इवन का फॉर्मूला लगाना है जो भी हमने अनग्रुप डेटा पे पढ़ा था, ठीक है। ध्यान रखना ये डेटा तो टेबुलर फॉर्म में है, लेकिन अभी जो फॉर्मूला आप लगाओगे वो अनग्रुप डेटा वाला ही लगाओगे, ठीक है। तो ये हमारा ऑड हो गया। ऑड के अंदर अनग्रुप डेटा का फॉर्मूला है n plus one upon two T H observation, और ये आपका आ जाएगा नाइनटीन्थ ऑब्जर्वेशन, ठीक है, टू नाइन जा एटीन, टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, ठीक है। और नाइनटीन्थ ऑब्जर्वेशन जब हमने देखा तो नाइनटीन्थ ऑब्जर्वेशन आपको मिलेगा यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि यहाँ तक नाइनटीन नहीं मिलता है। नाइनटीन्थ ऑब्जर्वेशन के सामने जो भी वैल्यू है आपकी एक्स की उसको हम हम पिक कर लेंगे, तो ये आपका हो जाएगा मीडियन, मतलब इस डेटा का मीडियन हो गया सेवन, ठीक। तो ये क्वेश्चन आपका हो गया पहला, ठीक है। तो अब हम लोग मीडियन को कैलकुलेट करना सीखेंगे फॉर्मूले के थ्रू। ये चीज मैं नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है, ये जो था वो हमारा रॉ डेटा वाला जो फॉर्मूला था, जो आपका नॉन टेबुलर फॉर्म के डेटा का फॉर्मूला था, उस पर कैलकुलेशन है। अब मीडियन में आप बिल्कुल नई चीज पढ़ने वाले हो। यहाँ पर एक चीज बता दूं, इस क्लास के अंदर मीडियन के अंदर जो जो हो सकता है तरीका मीडियन को कैलकुलेट करने का, सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। मतलब कुछ ऐसे तरीके हैं जो सी बी एस ई बोर्ड के अंदर पढ़ाए जाते हैं, कुछ ऐसे मेथड्स हैं जो आई सी एस ई बोर्ड में पढ़ाए जाते हैं, ठीक है। जैसे आई सी एस ई बोर्ड में जब टेबुलर फॉर्म में डेटा होता है, ठीक है, टेबुलर फॉर्म मतलब आपका डेटा हो गया, जैसे ये क्वेश्चन है, आई सी एस ई बोर्ड के अंदर जब टेबुलर फॉर्म डेटा होता है, पिछला डेटा भी टेबुलर फॉर्म था, डिफरेंस क्या है, अगर हमारी टेबल्स के अंदर क्लास इंटरवल्स हैं, तो अगर क्लास इंटरवल्स हैं तो आई सी एस ई बोर्ड में हमको ओजाइव, ठीक है, एक ग्राफ होता है ओजाइव, उसके बारे में आपको पढ़ना है। हमें ओजाइव से मीडियन को कैलकुलेट करना सिखाया जाता है, जबकि सी बी एस ई बोर्ड के अंदर ओजाइव भी है और वहां पे एक फॉर्मूला भी है जो हमारे लिए मीडियन को कैलकुलेट करने के लिए हमको सिखाया जाता है। मैं इस क्लास में आपको दोनों चीजें बताऊंगा कि कैसे हम लोग मीडियन को कैलकुलेट करते हैं थ्रू फॉर्मूला इन when जब class intervals given and through ogive graphical method से भी उसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, हम दोनों चीजें सीखेंगे। लेकिन फिर से उससे पहले मैंने आपको भी जैसे एक चीज बताई कि हमारा जो क्लास इंटरवल्स हैं, जो हमारा डेटा है, वो भी दो फॉर्म में दिया जाएगा। तो यहाँ पे जो आपका लेफ्ट हैंड साइड डेटा है ये हमारा लेस देन डिस्ट्रीब्यूशन वाला है, ये आप सॉरी मोर देन है, ये जो डेटा आपका है वो मोर देन डिस्ट्रीब्यूशन का डेटा है, और जो ये वाला डेटा है वो हमारा लेस देन डिस्ट्रीब्यूशन है।
हमें क्या करना है, सबसे पहले इसको टेबुलर फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है। जो आपका डेटा ऐसा है पहले हमको उसे इस तरह से नॉर्मल टेबल फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये सीखना है, क्योंकि एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है कि जो डेटा आपको ये गिवन है इसको टेबुलर फॉर्म में कन्वर्ट करो, ठीक है। तो देखते हैं कैसे आपका अगर मोर देन या फिर लेस देन डेटा है तो उसको हम नॉर्मल टेबल फॉर्म में क्लास इंटरवल्स के फॉर्म में कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक। सबसे पहले हमें वो देखना है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं यहां से। तो सबसे पहले हम देखेंगे जो मोर देन वाला आपका है, मोर देन क्लास डिस्ट्रीब्यूशन जो होते हैं उसको हम टेबल फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करते हैं फ्रीक्वेंसी के फॉर्म में, ठीक है, क्लास इंटरवल्स वगैरह के फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करेंगे। ओके, अब डेटा आपके सामने है और इसको हमें कन्वर्ट करना है क्लास इंटरवल्स के फॉर्म में, ठीक है। क्या करना है आपको, यहाँ पे लिखना है क्लास इंटरवल्स और ये आपके हो गया फ्रीक्वेंसी। अब एक चीज बता दूं, ये जो गिवन है अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो ये नॉर्मल फ्रीक्वेंसी नहीं है, ये हमारे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है। मतलब यहाँ पे ये एक ऑर्डर में अरेंज है, यहाँ पे अगर आप देखो तो डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज है, ठीक है। तो अगर ये डिसेंडिंग ऑर्डर या फिर असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज है, that means ये आपका क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी गिवन है, हमें इस क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को नॉर्मल फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट करना है, ठीक। तो ये भी आपको ध्यान देना है, प्लस कैसे इसका क्लास इंटरवल बनेगा आपको वो दिखाता हूँ। अब छोटी छोटी चीजें, जब भी आपको डेटा मोर देन गिवन होगा, ठीक है, अगर हमें मोर देन डिस्ट्रीब्यूशन गिवन है तो इसका मतलब मोर देन के साथ में जो भी ये आपके नंबर्स लिखे होते हैं ये हमेशा लोअर लिमिट को रिप्रेजेंट करते हैं। ध्यान रखना है, मोर देन के साथ जो भी नंबर्स होंगे वो हमेशा हमारे लोअर लिमिट को रिप्रेजेंट करने वाले नंबर हैं, ठीक है। लोअर लिमिट मतलब लाइक जीरो टू टेन अगर लिखा है तो इसमें आपका जो ये जीरो है वो यहां से पिक किया गया है, ठीक। तो मोर देन के अंदर जो आपके नंबर्स होते हैं वो आपके लोअर लिमिट को रिप्रेजेंट करने वाले नंबर होते हैं। तो इसका मतलब है more than zero, more than zero का मतलब हो गया, मोर देन जीरो का मतलब है जीरो टू टेन, ठीक है। अब जीरो टू टेन में क्या है, देखिए जब हमें मोर देन जीरो दिया हुआ तो मोर देन जीरो में हमारे सारे नंबर्स आ जाते हैं, ठीक है। मोर देन जीरो के अंदर हमारे सारे नंबर्स आ जाएंगे। फिर इसी तरह से हमारा हो जाएगा टेन टू ट्वेंटी, फिर हमारा हो जाएगा ट्वेंटी टू थर्टी, फिर हो जाएगा थर्टी टू फोर्टी, then इसी तरह से हमारा हो जाएगा फोर्टी से फिफ्टी और फाइनली हमारा हो जाएगा फिफ्टी टू सिक्सटी, ठीक है। अब देखो more than zero, more than ten, more than twenty ऐसे लिखा हुआ है। अब ध्यान से समझना है, मोर देन जीरो मतलब अगर हम मान लें किसी क्लास में टोटल सिक्सटी स्टूडेंट्स हैं तो यहाँ पे इन्होंने बोला है कि जीरो से ज्यादा नंबर जो है कितने बच्चों के आए, मतलब कोई भी ऐसा बच्चा नहीं होगा जिसके जीरो नंबर आए होंगे। इसका मतलब जब मैं कहूंगा कि भाई कितने बच्चे हैं जिनके नंबर जीरो से ज्यादा आए तो सारे बच्चे हाथ उठा देंगे। तो यहाँ पे ऐसा ही है कि मोर देन जीरो में तो आपके सिक्सटी सिक्स है, ठीक है। इसके बाद जब आप मोर देन टेन पर आओगे तो आपको थोड़ा सा कुछ क्लियर होगा। अब मोर देन टेन का क्या मतलब है, मैंने पहले बोला कि कितने बच्चों के नंबर जीरो से ज्यादा आए हैं, तो सारे बच्चों ने हाथ उठा दिया कि भाई हमारे नंबर जीरो से ज्यादा आए, मतलब भले ही किसी के दो आए हो, चार आए हो, किसी के सिक्सटी में सिक्सटी आ गए हो, ठीक। जब मैंने कहा ठीक है, कैसे कितने बच्चे हैं जिनके नंबर टेन से ज्यादा आए हैं, इसका मतलब अब जो जीरो से टेन के बीच में नंबर पाए होंगे वो अपना हाथ डाउन कर लेंगे। कितने बच्चे डाउन करेंगे, तो sixty six minus forty four, ठीक है, यहां पर आपका हो जाएगा, जब टेन से ट्वेंटी के बीच में आएंगे तो जीरो से टेन, जीरो से टेन में कितने बच्चे आएंगे, ये आपका हो जाएगा sixty six minus forty four, और हमें आंसर कितना मिल जाएगा six minus four twenty two, ठीक है, ये आपका ट्वेंटी टू आ गया। ठीक, ध्यान से देखना, मोर देन जीरो में सिक्सटी सिक्स था, लेकिन जब मैं कहूंगा मोर देन टेन, तो मोर देन टेन का मतलब है वो बच्चे जो दस से ज्यादा नंबर लाए, तो दस से ज्यादा नंबर लाए मतलब अब जब आप मोर देन जीरो में वापस जाओगे तो मोर देन जीरो का मतलब क्या है, जीरो से लेकर दस कितने बच्चे लाए हैं, तो मोर देन टेन वाले उसमें से हटा लेंगे, sixty six minus forty four, ये वो बच्चे हैं जो जीरो से टेन के बीच में नंबर लाए। Then ten से ट्वेंटी, तो टेन से ट्वेंटी के लिए आप देखो मोर देन ट्वेंटी में चले जाओ, मैंने बोला कितने बच्चे हैं जो बीस से ज्यादा नंबर लाए, तो वो बच्चे जो जीरो से बीस के बीच में नंबर लाए होंगे वो अपना हाथ डाउन कर लेंगे। लेकिन जिन बच्चों ने हाथ डाउन किया है उसमें वो बच्चे भी हैं जिन्होंने जीरो से टेन के बीच नंबर पाया। कहने का मतलब है मोर देन ट्वेंटी नंबर जब हम देखेंगे तो हमें ये पता चल जाएगा कि टेन से ट्वेंटी के बीच में कितने नंबर हैं। तो यहाँ पे आपको थर्टी टू से फोर्टी फोर माइनस करना है, सो ये आपका हो जाएगा thirty four minus thirty four, एक मिनट, थर्टी फोर माइनस एक मिनट एक मिनट एक minute, sixty six minus forty four, ठीक है, sorry forty four minus thirty four, ठीक है, ये हमारा हो गया forty four minus thirty four, ये आपका आ गया टेन। ऐसे दस बच्चे हैं जो टेन से ट्वेंटी के बीच में नंबर लाए। Then आगे की तरफ बढ़ेंगे ट्वेंटी से थर्टी। अब ट्वेंटी से थर्टी के लिए हमको क्या देखना है, मोर देन थर्टी। जो बच्चे तीस से ज्यादा नंबर लाए वो छब्बीस है, ठीक है, छब्बीस बच्चे ऐसे हैं जो नंबर तीस से भी ज्यादा लाए हैं। तो अब हमें क्या करना है, twenty six minus thirty four करना है, तो उससे पता चलेगा ट्वेंटी से थर्टी के बीच, तो ये आपका हो जाएगा thirty four minus twenty six, तो thirty four minus twenty six कितना हो जाएगा एट। ऐसे आठ बच्चे हैं जो नंबर हमारे लाए हैं बीस से तीस के बीच में। Then forty thirty से आपके हो गए मोर देन फोर्टी, तो मोर देन फोर्टी के लिए हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स माइनस इलेवन, तो ये आपका हो गया twenty six minus eleven, so six minus one five and two minus one one. ऐसे फिफ्टीन बच्चे हैं जो नंबर थर्टी से फोर्टी के बीच में लाए हैं। Then सबसे लास्ट में more than fifty, so more than fifty के लिए हमें क्या करना है, eleven minus six, so forty से फिफ्टी के बीच में हो गया इलेवन माइनस सिक्स, इसका मतलब हुआ कितना आ गया इलेवन माइनस सिक्स फाइव। ऐसे पांच बच्चे हैं जो नंबर इलेवन से सॉरी फोर्टी से फिफ्टी के बीच में लाए हैं। और इसके बाद सबसे लास्ट में आपका कितना आ जाएगा इलेवन माइनस सिक्स, ठीक है, तो ये आपका हो गया। एंड सबसे बाद में कितना आ जाएगा twenty two minus plus ten हमारा हो जाएगा थर्टी टू, थर्टी टू और एट कितना हो गया फोर्टी, फोर्टी और टेन कितना हो गया, फोर्टी और टेन हो गया फिफ्टी, फिफ्टी और टेन हो गया सिक्सटी, और सबसे लास्ट में फिफ्टी से सिक्सटी ये हमारे कितने बच्चे आ जाएंगे, सिक्स। ठीक, ये आपके पास जो डेटा है वो अब आपका नॉर्मल टेबुलर फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। मतलब हमें मीडियन को कैलकुलेट करने के लिए क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी तो चाहिए, लेकिन कभी कभी जब हमें ओजाइव मतलब जब हमें ग्राफ बनाना होता है तो हमें वहां पे फ्रीक्वेंसीज की भी जरूरत पड़ती है, या फिर टेबल फॉर्म के अंदर हमें नॉर्मल फ्रीक्वेंसी की जरूरत पड़ती है। तो नॉर्मल फ्रीक्वेंसी को कैसे हम कन्वर्ट करेंगे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी के टेबल से, वो आपके सामने है। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है अगर हमें ऐसा डेटा गिवन है और उसको आपको नॉर्मल फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट करना है, क्योंकि अगर हम फॉर्मूले के थ्रू क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहते हैं तो वहां पे हमें फ्रीक्वेंसीज की जरूरत पड़ेगी। कैसे हम लोग किसी मोर देन डिस्ट्रीब्यूशन से डेटा नॉर्मल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट करते हैं वो आपके सामने है। ठीक है, तो ध्यान रखना है यहाँ पे ये जो नंबर्स हैं वो हमारे सारे लोअर लिमिट के नंबर थे। So more than zero, more than ten, more than twenty, more than thirty, more than forty and more than sixty, ये नंबर्स आपके इधर वाले नंबर्स थे। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए इसके बाद अब हमें देखना है कैसे हम लोग लेस देन, जो हमारा लेस देन फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसको हमें नॉर्मल फ्रीक्वेंसी फॉर्म में कन्वर्ट करना है। ठीक है, तो लेस देन फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन को कैसे हम लोग नॉर्मल फ्रीक्वेंसी फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं एक बार वो देख लीजिए जल्दी से। फिर उसके बाद कैलकुलेशन कैसे फॉर्मूले से और कैसे ग्राफिकल फॉर्म में हम लोग डेटा को मीडियन को कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, ओके, तो ये आपका डेटा हो गया लेस देन। तो क्लियर है, जब हमारा डेटा लेस देन वाला होगा, ठीक है, लेस देन आपका डिस्ट्रीब्यूशन है, तो लेस देन डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर ये जो नंबर है वो हमारे अपर लिमिट वाले नंबर हैं। ठीक है, ये हमारे सारे नंबर्स हो गए अपर लिमिट के। ठीक, तो ये आपका हो गया क्लास इंटरवल और ये हमारे हो गए नॉर्मल फ्रीक्वेंसी। ठीक है, ये जो गिवन है वो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है, ध्यान रखना है। रीजन क्योंकि ये भी ऑर्डर में अरेंज है, ये आपको ये असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज है। ठीक है, वहां पे डिसेंडिंग ऑर्डर था वो भी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी था, यहाँ पे ये असेंडिंग ऑर्डर में तो ये भी हमारा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है, ना कि नॉर्मल फ्रीक्वेंसी। तो ये आपका हो जाएगा लेस देन टेन मतलब zero to ten, less than twenty मतलब टेन से ट्वेंटी, लेस देन थर्टी का मतलब हो गया ट्वेंटी टू थर्टी, ये आपका हो गया twenty to thirty, less than forty का मतलब है थर्टी टू फोर्टी, एंड फिर आपका हो जाएगा forty to fifty, forty to fifty and finally आपका हो गया लेस देन सिक्सटी का मतलब हो गया फिफ्टी टू सिक्सटी। ठीक है, तो less than ten, zero to ten, फिर लेस देन ट्वेंटी, टेन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से थर्टी, थर्टी से फोर्टी, फोर्टी से फिफ्टी एंड फिफ्टी से सिक्सटी। देखिए अब यहाँ पे क्या है, लेस देन टेन में तो आपका ट्वेंटी टू है, ठीक है, तो लेस देन टेन में आपके कितने बच्चे हो गए, ट्वेंटी टू बच्चे हो गए जिन्होंने लेस देन टेन में नंबर पाए हुए हैं। ठीक है, यहाँ पे क्लियर है।
अब जब लेस देन ट्वेंटी बोला जाएगा, ठीक है, इसको भी आप प्रैक्टिकली समझो। अगर आपने बोला ऐसे कितने बच्चे हैं जो दस से कम नंबर लाए हैं, तो इसका मतलब सिर्फ बाईस बच्चे जो जीरो से टेन के बीच में नंबर लाए उन्होंने अपना हैंड रेस कर दिया। आपने कहा ठीक है, हाथ नीचे कर लो। अब ऐसे कितने बच्चे हैं जो बीस से कम नंबर लाए, तो वो बच्चे जिन्होंने पहले हाथ उठाया तो उनको फिर से उठाना पड़ेगा, क्योंकि वो भी तो बीस से कम में फिर से आ जाएंगे। प्लस कुछ ऐसे बच्चे और अपना हाथ उठा देंगे जो दस से तो ऊपर पाए लेकिन बीस के अंदर पाए नंबर। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, जब हम लेस देन ट्वेंटी में आएंगे तो टेन से ट्वेंटी, तो टेन से ट्वेंटी का मतलब है इसमें ये बच्चे भी इंक्लूडेड हैं, तो थर्टी टू से पहले आप इन बच्चों को माइनस कर दोगे, तो यहाँ पर हो जाएगा thirty two minus twenty two और ये नंबर आपको मिल जाएगा टेन। मतलब ट्वेंटी से टेन से ट्वेंटी में सिर्फ दस बच्चे हैं जो नंबर लाए हैं, जो टेन के ट्वेंटी के बीच में नंबर लाए हैं, सिर्फ दस बच्चे हैं, ठीक है। Then twenty से थर्टी, तो ट्वेंटी से थर्टी का मतलब हो गया फोर्टी से अब हमको थर्टी टू माइनस करना है, सो फोर्टी माइनस थर्टी टू, ऐसे आठ बच्चे हैं जो बीस से तीस के बीच में नंबर लाए। फिर पचपन से चालीस माइनस करेंगे तो आपको पता चलेगा तीस से चालीस के बीच में कितने बच्चे नंबर लाए हैं, तो ये हमारा हो जाएगा पचपन माइनस चालीस, कितना आ जाएगा फिफ्टीन। Then forty से fifty, sixty minus fifty five, forty से फिफ्टी के बीच में नंबर लाने वाले बच्चे हो गए सिक्सटी माइनस फिफ्टी फाइव, मतलब पांच बच्चे। एंड सबसे last sixty minus sixty six minus sixty, ये वो बच्चे हैं जो पचास से साठ के बीच में नंबर लाए, तो ये आपके हो जाएंगे सिक्सटी सिक्स माइनस सिक्सटी। ऐसे छह बच्चे हैं जो फिफ्टी से सिक्सटी के बीच में नंबर लाए। तो जो हमारा लेस देन डिस्ट्रीब्यूशन था उससे भी हमने ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन क्रिएट कर दिया। एग्जाम में यही पूछ लिया जाता है, ठीक है, इससे उसको बनाना या फिर उससे इसको बनाना। तो ध्यान रखना है, अगर हमें इससे वो बनाना है, मतलब लेस देन बनाना है, तो हमें इन नंबर्स को पकड़ना होगा, ठीक है। अगर मान लीजिए आपको ये डेटा गिवन है और आपको लेस देन बनाना है, तो more than ten, more than twenty, more than thirty, more than forty ऐसे लिखना शुरू करेंगे, प्लस इन सारे नंबर्स को ऐड करते हुए आप नीचे की तरफ चले जाओगे, ठीक है। तो इससे वो बनाना और आपके नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से उसको लेस देन या मोर देन बनाना, आपको दोनों आना चाहिए, ठीक है। आपके सामने है, आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक, ओके। और हमने ये बनाया क्यों, फिर से रिपीट कर दूं, आपको अगर ये डेटा गिवन है और आपसे मीडियन का कैलकुलेशन पूछा जाता है थ्रू फॉर्मूला, तो जब तक आप ये डेटा क्रिएट नहीं कर लोगे तब तक आप फॉर्मूले के थ्रू मीडियन को कैलकुलेट नहीं कर पाओगे। इवन आपको ओजाइव बनाने में भी प्रॉब्लम आएगी। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको जो मोर देन और लेस देन डिस्ट्रीब्यूशन उसे नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन बनाना अच्छे से आना चाहिए, ठीक है। अब हम लोग कैलकुलेशन देखेंगे वन बाय वन कि कैसे हम किसी टेबुलर फॉर्म जिसमें क्लास इंटरवल्स गिवन है उसका कैलकुलेशन थ्रू फॉर्मूला करते हैं एंड उसी का कैलकुलेशन थ्रू हम ग्राफिकल मेथड मतलब ओजाइव के थ्रू करते हैं, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले थ्रू फॉर्मूला, ठीक है, मीडियन का कैलकुलेशन फॉर्मूले के थ्रू अगर हमें क्लास इंटरवल्स गिवन है तो, ठीक है, फॉर्मूला मैं पहले लिख देता हूं और फॉर्मूले में जो नंबर्स हैं, जो एलिमेंट्स हैं, उनका नाम भी बताते हैं, वो होता क्या है। देखिए मीडियन के अंदर हमारा फॉर्मूला मीडियन को कैलकुलेट करने का हो जाएगा median is equals to median is equals to L plus N by two minus C F whole upon F and multiplied by H. ये हमारा फॉर्मूला है जिसके थ्रू हम लोग मीडियन को कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, मैं इसी इसी क्लास के अंदर आपको ग्राफिकल मेथड मतलब ओजाइव के थ्रू भी फॉर्मूला बताऊंगा। तो अब इसको कैसे, इसमें कौन से नंबर्स क्या क्या रिप्रेजेंट करते हैं, सबसे पहले एल पे आते हैं। एल क्या होता है? एल हमारा होता है lower limit of median class. L आपका होता है lower limit of median class. ठीक है, lower limit of median class, ये हमारा एल हो गया। Then N by two, N by two हम ऑलरेडी जान चुके हैं कि एन जो आपका होता है वो सिग्मा एफ की वैल्यू होता है, तो उसको हाफ कर देना, तो एन का मतलब है basically sigma F divided by two. ठीक, फिर हम आ जाते हैं फ्रीक्वेंसी पे। एफ का मतलब होता है जो आपका मीडियन क्लास होता है, ठीक है, फ्रीक्वेंसी ऑफ मीडियन क्लास, ये हो गया फ्रीक्वेंसी ऑफ मीडियन क्लास। अब ये मीडियन क्लास क्या होता है ये आपको भी बताता हूँ। ठीक है, frequency of median class. And सबसे लास्ट में आपका आता है सी एफ। ठीक, सी एफ का मतलब होता है, सी एफ का मतलब है cumulative frequency of class preceding the median class, of class preceding median class, preceding median class. तो ये सारे नंबर्स का मतलब है और इन सारे नंबर्स के थ्रू हम लोग कैलकुलेट करेंगे अपना पूरा जो हमारा आ, ये है मीडियन का मतलब कैलकुलेशन होगा थ्रू फॉर्मूला। ठीक है, देखिए ओके स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपका क्लास इंटरवल हो गया, इसके बाद हमारा फ्रीक्वेंसी हो गया। यहाँ पे हमें x की वैल्यू क्रिएट करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, आपको क्लास मार्क नहीं बनाना है। तो क्लास इंटरवल्स हमारे हो गया जीरो से टेन, फिर हो गया हमारे टेन से ट्वेंटी, then twenty से थर्टी, then thirty से फोर्टी और फोर्टी से फिफ्टी और सबसे लास्ट में आपका हो गया फिफ्टी टू सिक्सटी। ठीक है, फ्रीक्वेंसीज हो गई five, eight, twenty, fifteen, seven और फाइव। ठीक है, तो ये तो क्वेश्चन हो गया। अब कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखो सबसे पहले आपको बनाना है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का कॉलम। तो ये हो जाएगा five, five eight thirteen, thirteen and twenty thirty three, thirty three और fifteen, five three eight, forty eight, forty eight और सेवन हमारा हो गया fifty five, and fifty five and five आपका हो गया सिक्सटी।
तो इसका मतलब जो n की वैल्यू आ गई वो आ गई सिक्सटी, मतलब सिग्मा एफ हमारा सिक्सटी आ गया, ठीक है। आप उसको स्मॉल लिखो कैपिटल लिखो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक। n की वैल्यू, तो सिग्मा एफ यानी n की वैल्यू सिक्सटी आ गई। और बस अब सारी चीजें आपको फॉर्मूले के अंदर सब्सटीट्यूट कर देनी है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा मीडियन हो जाएगा। अब इसमें कौन कौन सी चीजें, उससे पहले मीडियन क्लास क्या होता है, एक नंबर का क्वेश्चन यही पूछ लिया जाता है। तो सबसे पहले हम लोग मीडियन क्लास की बात करते हैं, ठीक है। मीडियन क्लास के लिए आपको क्या करना है, एन बाई टू को कैलकुलेट करना है। तो एन बाई टू हमारा आ जाएगा सिक्सटी डिवाइडेड बाय टू मतलब थर्टी। तो जो थर्टी नंबर है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का कौन सा रो जो है वो थर्टी या थर्टी से जस्ट ग्रेटर है। तो जब हमने ऐसे देखा तो हमको ये वाला जो रो मिलता है, ठीक है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को देखना है थर्टी या थर्टी से जस्ट ग्रेटर। फाइव अभी तक थर्टी नहीं आया, थर्टीन अभी तक थर्टी नहीं आया, लेकिन जब हम यहां पे पहुंचेंगे मतलब थर्टी आ चुका है। तो जैसे ही क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का कोई नंबर थर्टी मतलब एन बाई टू या उससे जस्ट ग्रेटर मिलेगा, वो जो पूरा आपका हो जाएगा, ये पूरा रो जो हो जाएगा, इसको हम लोग बोलते हैं median class. This is called median class. तो आपको मीडियन क्लास को अलग से भी समझ के रखना है, एक नंबर में आपसे मीडियन क्लास ही पूछ लिया जाता है, ठीक है। ये मीडियन क्लास है। अब इस मीडियन क्लास के अंदर ट्वेंटी जो आपका है वो एल हो गया, फिर हमारा जो ये वाला ट्वेंटी, ये जो ट्वेंटी हमारा है ये बेसिकली हमारा हो जाएगा फ्रीक्वेंसी, और ये जो थर्टी थ्री है ये आपका हो जाएगा सी एफ, ठीक है। वहां से देखना lower limit, lower limit of median class L हो गया, then हमारा F frequency of the median class, जो मीडियन क्लास है उसका जो फ्रीक्वेंसी है वो आपका एफ हो जाएगा, then cumulative frequency of class preceding the median class, median class के जो पहले वाला नंबर है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में वो सी एफ हो जाएगा। सारी वैल्यूज को आप यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दो, ठीक है। तो मीडियन आपका हो गया twenty plus twenty plus N by two minus C F, N by two मतलब thirty minus C F, C F आपका हो गया thirteen divided by divided by F, F कितना है ट्वेंटी, डिवाइडेड बाय एफ आपका ट्वेंटी हो गया, एंड मल्टीप्लाइड बाय एच जो कि टेन है, ठीक है। एच का मतलब टेन माइनस जीरो और ट्वेंटी माइनस टेन आप कहीं से भी निकाल लो, तो ये आपका हो जाएगा ten ten two times twenty मतलब twenty plus thirty minus thirteen, seventeen upon two. इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा एट पॉइंट फाइव और इनका एडिशन हो गया ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव, ठीक है। क्लास इंटरवल्स है तो कोई यूनिट नहीं है तो ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव और ये आपका आंसर, ठीक। तो कैसे हम लोग फॉर्मूले के थ्रू मीडियन को कैलकुलेट करते हैं वो आपने इस क्वेश्चन में देखा, ठीक है। लेकिन आपको क्लास इंटरवल गिवन होंगी तभी आप ये बड़ा वाला फॉर्मूला लगाओगे। हमने सबसे पहला जो क्वेश्चन पढ़ा था वहां पे क्लास इंटरवल गिवन नहीं थी, इवन आपका जो डेटा था वो टेबुलर फॉर्म में था, तो वहां पे हमने वही मेथड लगाया, वही फॉर्मूला लगाया जो हम रॉ डेटा पे लगाते हैं, ठीक है। तो अगर क्लास इंटरवल्स गिवन है तब हमारा ये फॉर्मूला काम करेगा, बस आपको क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का कॉलम क्रिएट करना है, ठीक। और अगर आपको डेटा अगर आपको डेटा ऐसा मोर देन या लेस देन फॉर्म में गिवन है तो पहले आपको इस फॉर्म में कन्वर्ट करना ही पड़ेगा, तभी आप ये वाला फॉर्मूला जो मैंने आपको यहाँ पे बताया है फॉर्मूले के थ्रू कैलकुलेशन वो आप परफॉर्म कर पाओगे, ठीक है। तो सारी चीजें आप ध्यान रखना, क्या क्या जरूरत है किसके लिए, हर एक चीज का नंबर का मतलब क्या है लेटर्स का, और इसके बाद फॉर्मूला एंड सारा क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है। तो अब आपको प्रैक्टिस करनी है कि कैसे हम लोग फॉर्मूले के थ्रू ओजाइव को कैलकुलेट करते हैं। सी बी एस ई बोर्ड के अंदर फॉर्मूले के थ्रू ओजाइव का कैलकुलेशन जरूर आएगा, ठीक है। आई सी एस ई बोर्ड में भी फॉर्मूले के थ्रू कैलकुलेशन नहीं आता है, लेकिन अगर आप सी बी एस ई के स्टूडेंट हो तो आपके लिए ये इंपॉर्टेंट चीज है, हंड्रेड परसेंट आने वाली चीज है, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखेंगे कैसे हम मीडियन का कैलकुलेशन ग्राफिकल मेथड से करते हैं, ठीक है। ग्राफिकल मेथड से कैसे हम लोग फ्रीक्वेंसी इसका मीडियन का कैलकुलेशन करेंगे, ठीक। तो ग्राफिकल मेथड का मतलब है कि अगर हमें मीडियन को ग्राफ के थ्रू कैलकुलेट करना है तो ग्राफ से मीडियन को कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास जो ग्राफ होता है उसको हम बोलते हैं ओजाइव, ठीक। आपको एक ग्राफ का पहले मतलब बता देता हूँ, ओजाइव, ठीक है। कुछ इसके लिए बेसिक चीजें बता देते हैं, फिर इसका ग्राफ बनाते हैं। ओजाइव क्या होता है? Ogive is the graph, it is a graph of cumulative frequency, it is a graph of cumulative frequency, it is a graph of cumulative frequency which plotted, which are plotted against upper limit, against upper limit। मतलब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का ग्राफ होता है और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हम लोग अपर लिमिट के सामने प्लॉट करते हैं, लेकिन इसको हम बोलते हैं लेस देन ओजाइव, मतलब it is then called, it is then called less than ogive, less than ogive। मतलब हम लोग लेस देन ओजाइव को कैलकुलेट करने जा रहे हैं, लेस देन ओजाइव को पढ़ने जा रहे हैं, तो लेस देन ओजाइव के अंदर आपको ध्यान रखना है जो हमारी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज होती है उनको अपर लिमिट के सामने प्लॉट करते हैं, या फिर इसी को आप उल्टा समझ लो, अगर हमने क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज को अपर लिमिट के सामने प्लॉट किया है तो ऐसे ग्राफ को हम बोलेंगे लेस देन ओजाइव। और आपको पहले से एक हिंट कर दूं, जो हमारा लेस देन ओजाइव होता है ना, वो बेसिकली ऊपर की तरफ जाएगा। जो आपका लेस देन ओजाइव होगा उसका ग्राफ ऊपर की तरफ जाएगा, जो मोर देन ओजाइव होगा उसका ग्राफ ऊपर से नीचे की तरफ आएगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जो आपका लेस देन ओजाइव है उसका ग्राफ नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा, अगर वो मोर देन ओजाइव है तो ग्राफ हमारा ऐसे ऊपर से नीचे की तरफ आएगा, ठीक है। ये ग्राफ आपका ऐसे आता है, ठीक है, ये मोर देन ओजाइव का। लेकिन अभी हम लोग इस क्लास में लेस देन ओजाइव पढ़ेंगे। रीजन क्या है, आई सी एस ई के अंदर जो मीडियन का कैलकुलेशन है वो ग्राफ के थ्रू आता है, और जो ग्राफ आपको यूज करना है, जो तरीका आपको यूज करना है ग्राफ का, वो है लेस देन ओजाइव। तो अभी जो ओजाइव हम पढ़ने जा रहे हैं वो है हमारा लेस देन ओजाइव, ठीक है। तो मोर देन ओजाइव आई सी एस ई के सिलेबस में है नहीं, और सी बी एस ई में इस बार ओजाइव के थ्रू कैलकुलेशन ही नहीं है। तो आप लोग बस देख लो कि जो चीज आपके सिलेबस से हट चुकी है बेसिकली वो है क्या, ठीक है। तो हम लोग लेस देन ओजाइव को कैलकुलेट करेंगे, और लेस देन ओजाइव में जो आपकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज होती हैं उनको हम लोग प्लॉट करते हैं अगेंस्ट अपर लिमिट। ये दो तीन चीजें आपको छोटी छोटी याद रखनी है, ठीक है। चलिए कैसे करते हैं देखो, ठीक, ध्यान से देखना, थोड़ा लेंदी प्रोसेस है, ठीक है। सबसे पहले जैसे ही आप कैलकुलेशन स्टार्ट करोगे तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज को, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का कॉलम क्रिएट करना है, ठीक। तो ये आपका हो गया क्लास इंटरवल। क्लास इंटरवल्स आपके हो गया zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty, forty to fifty and finally fifty to, ठीक है, सिक्सटी। क्वेश्चन वही है जो अभी हमने पीछे किया फॉर्मूले के थ्रू, बस हमें मेथड देखना है कि कैसे हम ग्राफ के थ्रू ओजाइव को कैलकुलेट करते हैं। इसके बाद आपके फ्रीक्वेंसीज आ जाएंगे five, eight, twenty, fifteen, seven and finally five, ठीक। फिर सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको बनाना है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का कॉलम, ठीक है। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे बन जाएगा, फाइव हो गया, फाइव एट थर्टीन हो गया, थर्टीन और ट्वेंटी थर्टी थ्री हो गया, थर्टी थ्री और फिफ्टीन हमारा फोर्टी एट हो गया, फोर्टी एट एंड सेवन हो गया fifty five, fifty five and five हो गया सिक्सटी, ठीक है। मतलब जो सिग्मा एफ की वैल्यू है, जो एन की वैल्यू है, वो कितनी आ जाएगी, सिक्सटी। इसकी जरूरत पड़ेगी, आपको बताता हूँ, ठीक है। अब क्या करना है, बस प्लॉटिंग स्टार्ट कर देनी है, ठीक है। हमें प्लॉट करना है आपकी जो अपर लिमिट्स हैं उनको हमें प्लॉट करना है अगेंस्ट क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, या क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज को प्लॉट करना है अपर लिमिट के सामने। तो जो हमारा ग्राफ है, इस ग्राफ के अंदर, ठीक है, थोड़ा सा कुछ चित्रकारी इसके अंदर भी हमें करनी पड़ेगी थोड़ी सी, उसको करके फिर हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखो मैंने क्या किया, यहाँ से one two three four five six, जो अगर यहाँ से हम चलते हैं तो जीरो, मतलब zero ten twenty thirty forty fifty sixty आ जाएगा, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना है, एग्जाम में तो जो आपको मिलेगा वो ऑब्वियस ऐसा मिलेगा जो उसके अंदर आ जाए, ठीक है। यहाँ पे हमने थोड़ा सा देख लिया, ये आपका हो गया वाई एक्सिस, और इसके बाद ये हो गया हमारा एक्स एक्सिस, ठीक है, ऐसे, ठीक है। तो आपको भी ऐसे ही वहां पे स्ट्रक्चर्स बना देने X axis and Y axis के। Then एक छोटी सी चीज ये मत भूलना, ठीक है, एरोज लगाना आपको नहीं भूलना है, ठीक है। ये आपका एरोज हो गया, ये हमारा ओरिजिन हो जाएगा, तो ये हो गया हमारा प्लस एक्स और ये आपका हो गया वाई, ठीक है। क्लास इंटरवल्स जो रहेंगे वो हमेशा एक्स एक्सिस पे रहेंगे, ठीक है। तो जो आपके क्लास इंटरवल्स हैं उनको हमेशा हम एक्स एक्सिस पे रखते हैं। So these are class intervals, ठीक। कभी भी आप क्लास इंटरवल्स को हमेशा एक्स एक्सिस पे रखोगे। एंड जो फ्रीक्वेंसी है, अब यहाँ पे एक फ्रीक्वेंसी आपकी नॉर्मल वाली नहीं है, वो हमारी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है, उसको हम वाई एक्सिस पे रखेंगे, ठीक है। तो ध्यान रखना है फ्रीक्वेंसी को हमेशा वाई एक्सिस पे एंड क्लास इंटरवल्स को हमेशा एक्स एक्सिस पे, ठीक। नंबर्स, ये आपका हो गया टेन, ये हो गया ट्वेंटी, ये thirty, forty, fifty and then sixty, ठीक है। ये नंबर्स आपको लिखने हैं, ठीक। जीरो से स्टार्ट है तो ये भी ध्यान रखना है, मतलब जीरो से लेकर जो सिक्सटी तक आपके नंबर्स हैं उनको हमें यहाँ पे लिखना था। तो zero, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty. अब आ जाते हैं वाई एक्सिस पे। वाई एक्सिस के लिए आपको क्या करना है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी वाला जो कॉलम है उसमें आपको देखना है, तो सबसे छोटी वैल्यू कितनी है, फाइव, और जो सबसे बड़ी वैल्यू है वो सिक्सटी है। तो जितने भी आपके पास ये कॉलम्स हैं, लाइक ये जैसे आपको गिवन है, तो हमें क्या करना है, इसी के अकॉर्डिंग अपनी टेबल क्रिएट करनी है। तो यहाँ पे हम लोग टेन टेन के थ्रू करेंगे, मतलब ये हो गया टेन, ये हो गया ट्वेंटी, ये हो गया थर्टी, फोर्टी, then fifty और then sixty, ठीक। अगर अगर ये नंबर और बड़े होते, अगर ये नंबर सपोज करिए क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी बड़ी टेबल होती और ये हंड्रेड तक जाता, हंड्रेड ट्वेंटी तक जाता और बड़ा होता, तो मैं इसका जीरो, फाइव, फिफ्टीन, ट्वेंटी थोड़ा सा और छोटा कर लेते। तो ग्राफ को बहुत छोटा भी नहीं बनाना है, बहुत इतना बड़ा भी नहीं कर देना कि वो हमारे ग्राफ के बाहर डेटा चला जाए, ठीक है। तो ये आपके हाथ में है कि जो टेबल आप क्रिएट करोगे वो थोड़ी सी आपको ऐसी रखनी है कि जो आपका सारा डेटा कंटेन भी कर ले और बहुत छोटा भी ना बने। तो यहाँ पर जो स्केल है, ठीक है, यहाँ पर जो स्केल हमने यूज की है, एक्स एक्सिस पे हमने क्या यूज किया है, जो ये हिस्सा है ये टू सेंटीमीटर का है, ठीक है, ये हिस्सा हमारा टू सेंटीमीटर है। तो एक्स एक्सिस पे मैंने क्या किया है, two centimetre is equals to ten units, ठीक है, two centimetre equals to ten units हो गया। वाई एक्सिस पे क्या है, देखो वाई एक्सिस के ऊपर हमने रखा हुआ है two centimetre equals to ten unit, वहां पे भी सेम है, तो two centimetre is equals to ten unit. आपको स्केल जरूर देनी है, ठीक है। स्केल के बाद बस अब आपका पूरा क्वेश्चन सेट है प्लॉटिंग के लिए, ठीक है। स्टार्ट करते हैं प्लॉटिंग। सबसे पहले जीरो से टेन, मैंने बताया था ना कि लेस देन ओजाइव जो होता है, नॉर्मल ओजाइव या लेस देन ओजाइव जो होता है, उसमें हमें क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज को प्लॉट करना होता है अपर लिमिट के सामने, मतलब जीरो टू टेन, टेन के सामने हमें फाइव को प्लॉट करना है, ठीक है। चलो, तो जीरो टू टेन, टेन के सामने फाइव हमारा यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है।
फाइव हमारा ये आ गया, ये आपका हो गया फाइव। सो जीरो से टेन, टेन के सामने फाइव आ गया। Then ten से ट्वेंटी, ट्वेंटी के सामने थर्टीन आ जाएगा। टेन से ट्वेंटी और ट्वेंटी के सामने थर्टीन, मतलब ये हमारा थर्टीन हो गया, ठीक है, थर्टीन हो गया। Then twenty से थर्टी, थर्टी के सामने थर्टी थ्री, ट्वेंटी से थर्टी और थर्टी के सामने हमारा थर्टी थ्री आ जाएगा, ये थर्टी हो गया और तीन ऊपर ये हमारा थर्टी थ्री हो गया, ठीक है। Then thirty से फोर्टी, फोर्टी के सामने फोर्टी एट, थर्टी से फोर्टी एंड फोर्टी के सामने फोर्टी एट, ये आपका हो गया फोर्टी और ये हमारा हो गया फोर्टी एट, ठीक है। Then forty से फिफ्टी, फिफ्टी के सामने फिफ्टी फाइव आ जाएगा, फोर्टी से फिफ्टी और फिफ्टी के सामने ये आपका हो गया फिफ्टी फाइव, एंड सबसे लास्ट में फिफ्टी से सिक्सटी और सिक्सटी के सामने सिक्सटी, फिफ्टी से सिक्सटी एंड सिक्सटी के सामने ये आपका आ गया सिक्सटी, ठीक है। इस तरह से आपको प्लॉट करना है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को अपर लिमिट के सामने। इसके बाद हमें क्या करना है, डेटा के अंदर जाना है और यहां से लेकर यहां तक ये पूरा आपको एक फ्री हैंड कर्व के थ्रू आपको ज्वाइन कर देना है, ठीक है। कैसे ज्वाइन करना है देखिए, फ्री हैंड कर्व आपको ज्वाइन करना है, ये हमें ध्यान रखना है, ठीक है। तो मेरे पास फ्री हैंड कर्व है, ठीक है, मैं चेक करता हूँ अगर मैं बना सकता हूँ, वरना फिर मैं फ्री हैंड बनाऊंगा, ठीक है। नहीं भाई ऐसा नहीं हो पाएगा, ठीक है, हमें फ्री हैंड कर्व ही बनाना है, तो फ्री हैंड कर्व आपको बताता हूँ, ठीक है। ये आपका हो गया free hand curve, free hand curve यहाँ से इसको हटा देते हैं। चलिए देखो फ्री हैंड कर्व कैसे बनेगा। जीरो से स्टार्ट करना है, इस तरह से हमें जाना है, ये आपको ऐसे करते हुए और ये, ठीक। पेंसिल उठनी नहीं चाहिए, स्केल से नहीं बनाना है, मतलब इसको ऐसे मत बना देना, ऐसे ऐसे नहीं दिखना चाहिए, ठीक है। अगर आप स्केल से बना भी रहे हो तो जैसे आपने पहले इसको ज्वाइन किया, फिर अगला ज्वाइन करते समय थोड़ा सा आपको ऐसे कर्व कर देना है, तो ध्यान रखना है ये कर्वी दिखना चाहिए आपको, ठीक है, एकदम कर्व के फॉर्म में सांप जैसा ही दिखना चाहिए, ठीक है। ओके, ये आपका ओजाइव है, ये आपका लेस देन ओजाइव है। अब इस ओजाइव से हम क्या क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, देखिए सबसे पहले तो मीडियन कैलकुलेट करते हैं, जो हमें कैलकुलेट करने को बोला गया है। तो मीडियन का कैलकुलेशन ओजाइव के थ्रू कैसे होता है अब आपके सामने देखो। यहाँ पे जो आपके n की वैल्यू है, n कितना है सिक्सटी, आप उसका हाफ कर दो, अगर इवन है तो हाफ कर दो, अगर ऑड है तो वन ऐड करके हाफ कर दो, ठीक है। अगर वो आपका इवन है तो सीधे आप टू से डिवाइड कर दो, अगर ये ऑड है तो पहले वन ऐड करो, उससे आपको इवन हो जाएगा, फिर टू से डिवाइड करो। उतना करने के बाद, ठीक है, ध्यान से समझना, जो ओजाइव होता है, जो सॉरी जो मीडियन होता है वो हमेशा आपको एक्स एक्सिस पे मिलेगा। मीडियन हमेशा कहाँ पे मिलेगा आपको, एक्स एक्सिस पे ही आपको मीडियन का आंसर मिलेगा, ठीक है। तो अगर मीडियन का आंसर हमें एक्स एक्सिस पे मिलने वाला है, इसका मतलब हम वाई से चल के एक्स पे आएंगे, ठीक है। ध्यान रखना, मीडियन का आंसर हमें ग्राफ के अंदर एक्स एक्सिस पे मिलेगा, तो हम वाई से चल के एक्स की तरफ आएंगे, ठीक है। कैसे, सिक्सटी का हाफ किया थर्टी आ गया, और जो थर्टी है वाई एक्सिस पे, वहां से आप एक स्ट्रेट लाइन ले जाओगे, वहां से हम एक ऐसे स्ट्रेट लाइन ले जाएंगे, ठीक है।
ओके, यहां से हम एक ऐसे स्ट्रेट लाइन ले जाएंगे, वो स्ट्रेट लाइन हमारे ओजाइव को जहां पर टच करेगी वहां से हम नीचे की तरफ आ जाएंगे, ठीक है। इस तरह से हम वहां से नीचे की तरफ एकदम स्ट्रेट आ जाएंगे और बस यहाँ पे आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मीडियन की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो ध्यान रखना है मीडियन का आंसर एक्स एक्सिस पे होता है, हमें वाई से चल के एक्स पे आना है। तो थर्टी किस चीज को रिप्रेजेंट करता है, थर्टी हमारा रिप्रेजेंट करता है एन बाई टू को। तो जो भी एन बाई टू की वैल्यू आपको वाई एक्सिस पे मिलती है वहां से आपको एक्स के पैरेलल जाना है, जहां पर आपका ओजाइव इंटरसेक्ट होता है वहां से हमें डाउन चले जाना है एकदम परपेंडिकुलर स्ट्रेट, और यहाँ पे जो भी अप्रॉक्स वैल्यू आपको मिलती है वो आपका हो जाएगा मीडियन। मतलब हमारे क्वेश्चन के हिसाब से जो मीडियन यहाँ पे हमें मिलने वाला है वो कितना है, ट्वेंटी थर्टी, और ये ब्लॉक्स हैं टेन, मतलब ये लगभग ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव फिर से आ गया। तो ये आपका ट्वेंटी नाइन भी आप लिख सकते हो, साथ में यहाँ पे आपको क्या देना है, अप्रॉक्स, ठीक है। ध्यान रखना फॉर्मूले में ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव आ गया, ठीक है, यहाँ पे ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव लिखा है, मैं लिख सकता हूँ, लेकिन एग्जाम में जब हम ये क्वेश्चन करेंगे तो हम इतना श्योर नहीं होंगे, ठीक है। तो आप ट्वेंटी एट भी लिख सकते हो, ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव भी लिख सकते हो, आप ट्वेंटी नाइन भी लिख सकते हो, और वहां पे आपको क्या देना है, अप्रॉक्स, ठीक। तो ध्यान रखना है ओजाइव वाले क्वेश्चन में आपका जो मीडियन है वो अप्रॉक्स में ही देना है। रीजन, हमने फ्री हैंड बनाया है तो फ्री हैंड में थोड़ा सा उन्नीस बीस हो सकता है, तो आप शार्प आंसर नहीं पाओगे, ठीक। तो twenty eight, twenty seven point five, twenty eight point five, twenty nine, twenty nine point five सारे आंसर लिए जाएंगे, अप्रॉक्स लिख देना आप, ठीक। तो बस आपका नंबर नहीं कटेगा, ठीक है। तो ये तरीका था मीडियन के को कैलकुलेट करने का through formula and through ogive. एक दो चीजें और, ठीक है, ये हमने कैलकुलेट कर लिया कि ओजाइव कैसे कैलकुलेट करते हैं, ओजाइव के थ्रू हम लोग मीडियन कैसे निकालते हैं। अब अब आपको ये देखना है कि क्या कुछ और भी कैलकुलेट करते हैं, है क्या कैलकुलेट करते हैं हम लोग, कुछ और टर्म्स हैं। बेसिकली जो मीडियन होता है वो करता क्या है, मीडियन जो हमारा पूरा डेटा होता है, जैसे अगर इस डेटा को हम जीरो से लेकर हंड्रेड में रेंज करते हैं तो मीडियन क्या करता है, हमारे डेटा को बेसिकली जो एन बाई टू होता है वो मीडियन को रिप्रेजेंट करता है। मीडियन हमारे डेटा को बेसिकली दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। तो अगर हमारा मीडियन ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव है, इसका मतलब हुआ फिफ्टी परसेंट बच्चे ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव से कम नंबर लाए हैं और फिफ्टी परसेंट बच्चे ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव से ज्यादा नंबर लाए हैं, इसका ये मतलब निकला, ठीक है। तो ये तो मीडियन हो गया। अब जीरो से मीडियन के बीच का जो डेटा होता है, मतलब अगर इस पोर्शन को हम हाफ करते हैं तो यहाँ पे हमारा एक टर्म निकल के आता है जिसको हम बोलते हैं lower quartile, this is called lower quartile. Then यहां से यहां तक जो आपका एक टर्म निकल के आता है इसको हम बोलते हैं अपर क्वार्टाइल, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं अपर क्वार्टाइल। तो इस तरह से कुछ और टर्म्स भी हैं जो कैलकुलेट होते हैं मीडियन में, ठीक है।
अब अगर मीडियन आपका एन बाई टू है तो ऑब्वियस हमारा जो क्वार्टाइल हुआ लोअर क्वार्टाइल ये बाई फोर हो जाएगा, लेकिन इवन ऑड, क्योंकि मीडियन को हम एन बाई टू भी बोल सकते हैं और आपके n plus one by two भी बोलते हैं अकॉर्डिंग टू इवन और ऑड। तो आपका जो लोअर क्वार्टाइल आपका वन बाई फोर्थ है वो भी हमारा हो जाएगा, लोअर क्वार्टाइल आपका हो जाएगा या तो एन बाई फोर होगा या फिर ये n plus one by four होगा अकॉर्डिंग टू इवन और ऑड। अगर आपका एन इवन है तो लोअर क्वार्टाइल आप कैलकुलेट करोगे एन बाई फोर से, ठीक। अगर आपका अगर आपका एन ऑड है तो आपका जो अपर क्वार्ट लोअर क्वार्टाइल कैलकुलेट होगा वो n plus one by four से कैलकुलेट होगा, ठीक है। क्या होता है क्वार्टाइल? सिंपल सा है, मीडियन जो होता है वो आपके डेटा को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। अपर क्वार्टाइल और लोअर क्वार्टाइल आपके जो मीडियन और जीरो से बीच या मीडियन और हाईएस्ट डेटा के बीच की जो वैल्यू होती है, मतलब आपका one by four, one by two और थ्री बाई फोर। बेसिकली जो पूरा डेटा होता है उसको तीन पार्ट्स अलग अलग पार्ट्स में इक्वली डिवाइड करने को ही हम लोग क्वार्टाइल्स बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अपर क्वार्टाइल हो जाएगा आपका, अपर क्वार्टाइल अपर क्वार्टाइल आपका हो जाएगा, या तो आप इसको बोलोगे थ्री बाई फोर एन, ये तब होगा जब एन आपका क्या हो जाएगा इवन, और या फिर आप इसको बोलोगे three by four n plus one, ठीक है, three by four n plus one, ये हमें तब रखना है जब हमारा इवन वो एन क्या हो जाएगा, ऑड हो जाएगा, ठीक है। तो क्वार्टाइल्स को कैलकुलेट करने के फॉर्मूले आपके सामने सिंपल से हैं। मीडियन आपका एन बाई टू या फिर n plus one by two होता है according to even odd. Quartile, lower quartile हमारा एन बाई फोर या फिर n plus one by four होगा according to even odd. Then upper quartile आपका थ्री बाई फोर एन या फिर three by four n plus one होगा अकॉर्डिंग टू इवन और ऑड वैल्यू ऑफ एन, ठीक। कैलकुलेट कैसे होगा? जैसे मीडियन आपका एक्स एक्सिस पे था उसी तरह से क्वार्टाइल्स भी हमारे एक्स एक्सिस पे ही होते हैं, मतलब किधर से आना है, वाई से चल के एक्स की तरफ, ठीक है। एक आपको बता देता हूं, अगर इसी क्वेश्चन के अंदर हमें लोअर क्वार्टाइल कैलकुलेट करना होता तो हमारा एन कितना था, सिक्सटी, सिक्सटी को हम बाई फोर करेंगे तो सिक्सटी बाई फोर कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा फिफ्टीन। अब हमें क्या करना है, वाई एक्सिस से फिफ्टीन वाले नंबर पे जाना है और फिफ्टीन वाले नंबर से आपको एक फिर से लाइन ले जानी है पैरेलल टू एक्स एक्सिस, जहां पर हमारा ओजाइव कट होगा वहां से हम नीचे की तरफ आ जाएंगे और जो भी हमें एक्स पे नंबर मिलेगा, लगभग ये मिल रहा है twenty one, twenty two, approx twenty two मिल रहा है। इसका मतलब जो हमारा यहाँ पे लोअर क्वार्टाइल हो जाएगा इस डेटा का, ठीक है, इस डेटा का जो लोअर क्वार्टाइल हो जाएगा वो हो जाएगा लगभग कितना, ट्वेंटी टू, ठीक है, ये ट्वेंटी टू आ जाएगा। तो जैसे मीडियन कैलकुलेट हुआ था वैसे ही आपका अपर क्वार्टाइल या फिर लोअर क्वार्टाइल कैलकुलेट होगा, ठीक है। तो ये कुछ टर्म्स होते हैं मीडियन के अंदर जो और कैलकुलेट किए जाते हैं। Then जब आपका अपर क्वार्टाइल और लोअर क्वार्टाइल आ जाएगा, ठीक है, जब हमारा upper quartile and lower quartile calculate हो जाएगा तब हम लोग निकाल सकते हैं इंटर क्वार्टाइल रेंज। तब हम लोग क्या निकाल सकते हैं, inter quartile range. Inter quartile range होती क्या है? ये बेसिकली आपका होता है अपर क्वार्टाइल, जिसको हम बोलते हैं क्यू थ्री भी बोलते हैं, माइनस लोअर क्वार्टाइल, ठीक है, जिसको हम क्यू वन बोलते हैं। मतलब आपका जो इंटर क्वार्टाइल रेंज होता है वो होता है Q three minus Q one, upper quartile minus lower quartile, ठीक। इसको भी हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। एक बार आपने क्वार्टाइल्स को कैलकुलेट किया तो आपका इंटर क्वार्टाइल रेंज आ जाएगा, ठीक है। तो सारी चीजें आपके सामने हैं। मीडियन के अंदर हम क्या क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, कैसे कैसे हम मीडियन को कैलकुलेट कर सकते हैं, ग्रुप डेटा के अंदर, अनग्रुप डेटा के अंदर, ग्रुप डेटा में भी अगर आपका क्लास इंटरवल्स गिवन है तब कैसे कैलकुलेट करेंगे, क्लास इंटरवल्स अगर नहीं गिवन है तब कैसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। क्लास इंटरवल्स में भी अगर हमें ओजाइव बना के कैलकुलेट करना है ग्राफ से तब, अगर हमें फॉर्मूले से करना है तो, सारी चीजें मैंने आपको बताई हैं। अब आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करनी है इन सारी चीजों की, ठीक है। इतना ही था आज की क्लास में। इसी के साथ मीडियन लगभग खत्म होता है मेरी तरफ से। अब आपके पाले में गेंद है, आपको प्रैक्टिस करनी है जितना भी पढ़ाया गया उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो बस इतना ही था आज की क्लास में। आपको पढ़ते रहना है और क्या करना है, वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलना है, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करना है और जुड़े रहना है मेरे साथ। Thanks for watching, bye bye and take care.